हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। और आज मैं करने वाला हूँ Realme X7 Max device में Geekbench का टेस्ट। और यहाँ पे मैं आपको वर्जन चेक करा देता हूँ। C.16 update आ चुकी है। इस अपडेट में खासकर हमें एड्स ही देखने को मिले हैं, उनको कैसे डिसेबल करना है। लास्ट वीडियो में मैंने बताया था, अपडेट के बाद मेरा तो दिमाग ख़राब हो गया था। अब देख लेते हैं भाई Geekbench में क्या कुछ कमाल करता है या नहीं करता है। वैसे मुझे लगता तो नहीं कि कुछ भी इम्प्रूव किया है Realme वालों ने, क्योंकि Realme की जितनी भी अपडेट आई है अभी तक सिर्फ और सिर्फ एड्स ही लाई है, बाकी कुछ नहीं लाई। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप कौन सी अपडेट पे हो और अगर आप अपडेट करने वाले हो तो आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है। यार हम अपडेट करते हैं तो मेरी एक्सपेक्टेशन हमेशा यही होती है कि हमें परफॉर्मेंस मिले। डायमेंसिटी ट्वेल्व हंड्रेड जो हमें दिया गया है वो मतलब अपनी पीक परफॉर्मेंस तो कभी अचीव करे, लेकिन Realme ऐसा नहीं चाहता। Realme हमेशा ये बताना चाहता है कि भाई हम कस्टमर सेंट्रिक नहीं है, हम मनी सेंट्रिक कंपनी है और हमें जहाँ से ज़्यादा पैसा मिलने का होगा हम उस तरफ डाइवर्ट कर देंगे। हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपको क्या फ़ील हो रहा है, आपको क्या नहीं फ़ील हो रहा है। हमने डिवाइस बेचना था तीस हज़ार का, हमने बेच दिया, अब आप जानो आपका काम जाने, बस इतना ही चल रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो, अब और ज़्यादा रेंट नहीं करूँगा। वैसे मैं परफॉर्मेंस की बात करूँ तो मुझे कुछ कुछ अलग तरीके के बग्स देखने को मिले। मतलब अभी परसों के दिन मैं मतलब जब मैं यूट्यूब पे कमेंट टाइप कर रहा था तो हुआ क्या, कीबोर्ड का ग्लिच हो गया। मतलब कीबोर्ड मैंने डाउन भी कर दिया, लेकिन वो कीबोर्ड का जो कीबोर्ड था वो वहीं के वहीं शो कर रहा था। मतलब ग्लिच था ये पूरा का पूरा। फिर मुझे फ़ोन रीस्टार्ट करना पड़ा, तब वो ग्लिच गया। मतलब पूरी स्क्रीन पे वो कीबोर्ड आया जा रहा था, वो हट भी नहीं रहा था और उस पर कुछ टच भी नहीं हो रहा था। तो ये एक नया तरीके का ग्लिच मिला मुझे इस अपडेट में। और मतलब नेटवर्क भी ऐसा हो चुका है कि मतलब मुझे हमेशा से ही वैसे ही है, मतलब जब से मैंने Realme two point three point O पे आया हूँ मैं, कि एक बार फ़्लाइट मोड ऑन ऑफ करना ही पड़ता है, वाईफाई से जैसे ही स्विच करता हूँ डेटा पे तो तो ये सब प्रॉब्लम्स वही की वही हैं। नेटवर्क कनेक्टिविटी ठीक है, एक बार फ़्लाइट मोड ऑन ऑफ करके थोड़ी बहुत सही आने लगती है, लेकिन कई बार ऐसे पेटीएम से पेमेंट करते टाइम भी नेटवर्क चले जाते हैं तो वो अलग इशू हो जाता है, डबल डबल पेमेंट हो जाती हैं, ये पता नहीं क्या इशूज़ चल रहे हैं। तो भाई पूरा का पूरा मतलब बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर दिया है। और अब देखते हैं Geekbench 5 में कितना क्या स्कोर आता है। वैसे आप लोग मुझसे पूछ रहे थे कि यार थीम क्या है और क्या नहीं है, तो मैं नीचे पिंड कमेंट्स में कमेंट पिन कर दूंगा, वो वाली वीडियो देख लेना। पूरी की पूरी थीम के बारे में, आइकन्स के बारे में आपको वहाँ से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। एक वीडियो ऑलरेडी बनी हुई है, है ना। बाकी चैनल पे नए हो तो do hit the like button और सब्सक्राइब टू my channel, क्योंकि मैं इस चैनल पे बहुत सारी वीडियोस डालता रहता हूँ। Realme X7 Max ही नहीं, iPhone 13, iPad 9 वगैरह वगैरह सारे डिवाइसेस की मैं वीडियोस डालता रहता हूँ। तो do hit the like button और सब्सक्राइब टू my channel, फिर से बोलूँगा। बाकी बात करें और इसमें कोई इशू आए हैं तो नहीं। बाकी एक चीज़ और है जो मेरे को अब आपको अपडेट देनी थी कि इसमें रियलमी डायलर मैंने इंस्टॉल करके एक हफ़्ता हो चुका है मुझे यूज़ करते हुए, बिल्कुल परफेक्टली वर्क करता है, कॉल रिकॉर्डिंग अच्छे से वर्क होती है। तो उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो लाने वाला हूँ, वो वीडियो देखना मत भूलना, बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा और मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कैसे इंस्टॉल करना है, बहुत ही सिंपल मेथड है। तो जल्दी वो वीडियो लाऊंगा एक दो दिन के अंदर, उसको देखना मत भूलना। बाकी Geekbench हो चुका है हंड्रेड परसेंट। अब देख लेते हैं क्या स्कोर आया है, नाइन सेवेंटी फोर और टू एट फाइव फोर। मतलब पिछली बार से इसका मल्टी स्कोर, मल्टी कोर जो परफॉर्मेंस थी वो थोड़ी सी कम हुई है। बाकी सिंगल कोर में तो आप देख सकते हो थोड़ी मतलब वही नाइन सेवेंटी फोर है। मैं पिछले के स्कोर्स भी बताऊंगा, यहाँ पे चेक करवाऊंगा आपको। और यहाँ पे मल्टी कोर में हमें देखने को मिलता है टू एट फाइव फोर। अब बात करें इसके पिछले स्कोर्स की तो यहाँ पे हिस्ट्री चेक कर लेते हैं, आप देख लो इसका पिछला स्कोर जो था वो थ्री ज़ीरो एट सिक्स था मल्टी कोर में, जो मुझे याद है अच्छे से। तो भाई तीन चार सौ पॉइंट्स गिर चुके हैं, मतलब तीन तीन चार सौ पॉइंट्स कम हो चुके हैं मल्टी कोर में। ये एक सीन हो रहा है, है ना। बाकी बस यही है भाई, और कुछ नहीं बोलूँगा मैं। मैं तो भाई अपसेट हो चुका हूँ पूरी तरीके से। अब आप लोगों की लाइक्स ही मुझे चीयर अप कर सकते हो, तो do hit the like button, मैं फिर से बोलूँगा। और आपको कुछ भी परचेज़ करना हो इस डिवाइस से रिलेटेड तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो ज़रूर परचेज़ कर लेना। और अगर आपने मेरी ये वाली वीडियो नहीं देखी है ना, तो ये वाली वीडियो में मिलते हैं, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है और इसको देखना ज़रूर, और इस पर भी जाके लाइक और सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाना। Bye bye, take care, stay safe.